हेलो फ्रेंड्स, सभी को मेरा नमस्कार। आज आपका कम कीमती समय लेते हुए आज हम कटिंग बताएँगे कुर्ती की। ये कुर्ती का कपड़ा है हमारा इस तरह से और इसको हमने ये इस तरह से हमने देख करके इसको फोल्ड कर लिया। फोल्ड करने के बाद हम इसके अच्छे से फिनिशिंग के साथ फोल्ड करने के बाद इसको कुछ इस तरह से, कुछ इस तरह से हम इसको डबल से फोल्ड कर लेंगे। एक बार हमने सिंगल फोल्ड किया, अब हम इसको डबल से फोल्ड कर रहे हैं कुछ इस तरह से। और हमने जब डबल से फोल्ड कर लिया तब हम इसकी जो कुर्ते की लंबाई रखेंगे, हम कुर्ते की लंबाई हमारी सैंतीस इंच रहेगी। और ये हमने फोल्ड कर लिया। और फिर अब हम इसकी जो लंबाई रख रहे हैं सैंतीस इंच, आप अपने अनुसार रख सकते हो आपको कितने लंबाई चाहिए, लेकिन मुझे सैंतीस चाहिए तो मैं सैंतीस रख रही हूँ। ये मैंने रखा सैंतीस इंच और यहाँ से भी सैंतीस इंच, सैंतीस सैंतीस हो गया। अब हम तीरा रखेंगे छः इंच। हमें बोट नेक गला बनाना है तो हम तीरा रख रहे हैं छः इंच। और ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा था मैंने उसको एक सार कर लिया और छः इंच अब जो मैंने तीरे पे निशान लगा दिया और छः इंच, साढ़े छः इंच मैंने मुड्ढे पे निशान लगा दिया। साढ़े छः इंच मेरे मुड्ढे हो गए। कमर का जो ढाल दिया जाता है वो सात इंच की दूरी पर दिया जाता है। तब हम कमर का ढाल लगाएंगे सात इंच की दूरी पर, यानी कि नीचे। चेस्ट हमारे साढ़े दस है। ये इस तरह से हमने साढ़े दस पे चेस्ट रखे, दो इंच एक्स्ट्रा, और हमने इस तरह से एक लाइन खींच दी। और ये रखा हमने, कमर रखेंगे हम आठ आठ इंच की, तो यानी कि खुल करके आएगी वो सोलह इंच। चौथाई भाग में हम इसको आठ इंच रख रहे हैं।
तो ये हमारी हो गई कमर कमर का ढाल हो गया। अब हम रखेंगे जो जहाँ पे चाक खोलते हैं तो ये चाक जो खोल रहे हम, चेस्ट से एक इंच फालतू रखते हैं तो ये साढ़े दस थे। अब हम ग्यारह रख रहे हैं। ये हमने ग्यारह रख दिए यहाँ पर। ये हमने ग्यारह रखने के बाद इस तरह से निशान लगा दिया। ऊपर हमने लिया दो इंच एक्स्ट्रा, लेकिन हम यहाँ पर लेंगे एक इंच एक्स्ट्रा। हम यहाँ पर ज़्यादा नहीं लेने के, एक ही इंच लेंगे। कुछ इस तरह से हमने निशान लगा दिए और नीचे रखा हमने दो इंच एक्स्ट्रा। अब हम इसका यहाँ पर भी निशान लगा देंगे। यहाँ भी एक इंच एक्स्ट्रा ले लेंगे और यहाँ पर भी हम एक इंच ले लेंगे। अब इस स्केल के द्वारा हम इसको एक सीधी लाइन खींच देंगे कुछ इस तरह से। अब हमने लाइन खींचने के बाद और इस तरह से हमने यहाँ पे भी ढाल की लाइन खींच दी और ये हमने इस तरह से निशान लगा लिया। और गला रखेंगे हम चौड़ाई में ढाई इंच ढाई इंच हम गला रख रहे हैं चौड़ाई में। और लंबाई में रखेंगे एक फ्रंट का गला हम लंबाई में रख रहे हैं चार चार, साढ़े चार इंच पे और फ्रंट का रख रहे हैं साढ़े तीन इंच पे। ये हमारा बोट नेक गला है। तो हमने कुछ इस तरह से निशान लगा लिए। अब हम अब हम इसको कट कर देंगे। पहले हम बैक साइड का, यानी कि दोनों को एक साथ कट कर रहे हैं तो बैक साइड का निकाल कर के एक साइड कर देंगे। पहले हम बैक साइड का कट कर रहे हैं, फिर हम फ्रंट का कट करेंगे। अब हमने बैक साइड का, यानी कि इसको मुड्ढे को कुछ इस तरह से कट कर लिया। अब हम बैक साइड का पार्ट एक साइड कर देंगे। बचेगा हमारा फ्रंट तो हम फ्रंट को फ्रेंड्स कट कर लेंगे। और ये हमने इस तरह से निकाल दिया। अब हम इसको अच्छी फिनिशिंग के साथ रखते हुए एकदम मिक्सार कर लेंगे इस तरह से। और फिर हम मुड्ढे भी बैक पार्ट से कुछ फ्रंट पार्ट के गहरे काटेंगे और गला भी। दोनों चीज़ हम फ्रंट पार्ट से गहरी काटेंगे। तब हम निशान लगाते हैं।
निशान हमारे पहले लगे हुए हैं। अब हम, हमको कट कट करना है बस इस तरह से और मुड्ढे को इस तरह से। हमने मुड्ढा भी कट कर लिया है और अब हम आस्तीन कट कर रहे हैं। ये हमारे आस्तीन है। आस्तीन को रख देंगे हम। कुछ इस तरह से पहले कट कर लेंगे इसको। अब हम आस्तीन की जो लंबाई रखेंगे, वो सोलह इंच रखेंगे। सोलह इंच पे हमने आस्तीन की लंबाई रखी। अब हम इसको फोल्ड करने के बाद कुछ इस तरह से अब ये हमने इस तरह से सोलह इंच पे निशान लगा दिया। अब हम अच्छे से बाजू के ढाल लगा करके कट कर देंगे। कुछ इस तरह से हमने अब हम इसको इस तरह से मोहरी रखी मैंने इसकी सात इंच चौड़ाई में और लंबाई है इसकी सोलह इंच, ये बात मैंने अभी बोली थी और इस तरह से मैंने इस अब हम इसको इस तरह से कट कर देंगे। और ये मेरी आस्तीन भी कट हो गई, यानी कि बाजू। अब हम चलते हैं मशीन पर और ये हमने तिकोनी में काट दी पूरे भी पट्टी कुछ इस तरह से और इसको हम जोड़ लेंगे। ये इस तरह से हम दो दो एक साथ जोड़ लेंगे गला बनाने के लिए। हम पाइपिंग पट्टी से दोनों बैक और फ्रंट दोनों गले एक साथ बना देंगे। और अब मैंने इसको सिल लिया। ये पट्टी सारी एक लंबी लंबी पट्टी बना लेंगे। और मैंने इसको सबको एक दूसरे में जोड़ करके एक लंबी सी पट्टी बना ली, ताकि हमारे दोनों गले एक साथ ही बन जाए, फ्रंट और बैक दोनों गले। ये मैंने उरे भी पट्टी काटी थी। अभी हमने इस तरह से फोल्ड करने के बाद, यानी कि अब हम आस्तीन पर रख, कुर्ते पे इस तरह से रख करके सिलाई लगा देंगे। अब हमने इस तरह से सिलाई लगा दी और इधर से ये हमने इस तरह से बना दिया गला। देखो फ्रेंड्स, अब दोनों साइड से हमने इस तरह से ही गला बना दिया। अब हम यहाँ पर कंधे जोड़ लेंगे, यानी कि अपना तीरा हमने जोड़ लिया। और तीरा जोड़ने के बाद कुछ इस तरह से हो गया हमारा। अब हम इसमें बाजू लगा देंगे, इधर से भी और इधर से भी हमने बाजू भी लगा दी। और फ्रेंड्स, अब हम इसकी फिटिंग लगाएँगे। फिटिंग यहाँ से रखेंगे हम और ये मैंने फिटिंग लगा रही हूँ। अब ये फिटिंग लगाते हुए अब मेरा कुर्ता कंप्लीट हुआ। फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन।